नमस्कार, News State देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ ranjeet और वक्त हो गया वोट की चोट का। आज चुनावी यात्रा पहुंच गई है कृष्ण की नगरी मथुरा, वही मथुरा जहां पर सियासी समीकरण आजकल बदला हुआ है और वो इसलिए क्योंकि इस वक्त यहां पर गठबंधन का प्रत्याशी है और सामने है hema malini. वही hema malini जिनके ऊपर यह आरोप लगता रहा है कि जीतने के बाद वो कभी यहां पर आई नहीं, लेकिन क्या जनता के विकास के लिए उन्होंने काम किया और इस बार जनता का मूड क्या है ये हम मथुरा से जानेंगे। हमारे साथ जो लोग हैं, जो हमारे मेहमान हैं, उनसे आपका परिचय करवा दें। मेरे साथ महेंद्र चौधरी साहब हैं, जोरदार तालियों से इनका स्वागत करिए। आरएलडी प्रत्याशी के प्रतिनिधि हैं और गठबंधन का पक्ष रखेंगे। इसके अलावा मेरे साथ सोहन सिंह सिसोदिया साहब हैं, congress का पक्ष रखेंगे, जोरदार तालियों से इनका भी स्वागत करिए। कृष्ण कुमार शर्मा साहब हैं, भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही हमारे साथ जनता जनार्दन है, उनका भी स्वागत है, हम सवाल करेंगे उनसे। लेकिन सबसे पहले महेंद्र चौधरी साहब आपसे, जयंत चौधरी इस बार क्यों नहीं लड़े मथुरा से? लोग कह रहे थे कि डर गए इसलिए बागपत चले गए।
देखिए, लोक दल को तीन ही सीट मिली थी और चूंकि वो क्षेत्र जाट बेल्ट बहुत बड़ी क्षेत्र है और इसके अलावा उनको एक सीट यहाँ देनी थी और सीट जब उनने दी है तो जनता के समर्थन से उनको जीत दी है, जनता से पूछ कर सीट दी है। पूरी जनता का टेस्ट जाना है कि क्या कुंवर नरेंद्र सिंह वाकई में मथुरा के हितों के लिए, मथुरा के जनता के लिए जनप्रिय हैं या मथुरा जनता के लिए काम करने वाले हैं, क्या वहाँ मथुरा जनपद की जो जनता है उनको प्रेम करती है, इस कारण उनको यहाँ पर टिकट दी गई है। क्योंकि बागपत से स्वयं उनकी अपनी घर की सीट है। मुजफ्फरनगर में लोगों की डिमांड थी कि बड़े चौधरी साहब यहाँ चुनाव लड़ें, तो जो नेता होते हैं वो जनता की प्रॉपर्टी होते हैं और जनता जो कहती है नेता को वो करना पड़ता है।
ठीक है, दोबारा सवाल आपसे पूछूंगा, लेकिन आप बताइए सर, ये आरोप लगता रहा कि 200 बार से शायद ज्यादा hema malini आई अपने, अ, लोकसभा क्षेत्र में, लेकिन ले ठीक है वो आंकड़ा आप करेक्ट कर दीजिएगा, लेकिन लोग कह रहे थे वो मिलती ही नहीं कार्यकर्ताओं से, आम जनता से क्या मिलेंगी वो?
वो ऐसी मेरी बात सुन लीजिए, hema malini जी 223 बार इस 5 साल के अंदर आई और जो एक्स्ट्रा आई थी, जो प्रोग्राम उन्होंने कराए थे वो अलग कराए थे। उन्होंने सार्वजनिक जिले के जितने भी बड़े-बड़े कार्य थे और जो भी उनके पास गया, उनकी देरी पे जो भी काम के लिए गया, चाहे ऑल इंडिया का काम हो, चाहे भर्ती का काम हो, चाहे केंद्र से संबंधित काम हो, उन्होंने हर काम बखूबी निभाया, ईमानदारी से निभाया और निष्ठा से निभाया।
अब चूंकि सेलिब्रिटी वो व्यक्ति है, उन्हें बम्बई भी देखना, दिल्ली भी देखनी, लेकिन मैं यह कह सकता हूं कि दुनिया में अगर कोई सेलिब्रिटी दुनिया के अंदर थी तो केवल hema malini थी, जो दो से तेईस बार इस मथुरा की धरती पे, कृष्ण की भूमि पे उसको नमन करती रही और सबको पूछती रही।
बहुत हास्यास्पद लगता है जब आप सेलिब्रिटी की महिमा मंडित करते हैं। आपको पता है तीन सौ पैंसठ दिन साल के होते हैं, पांच साल में दो सौ तीस दिन पे आप खुश हो रहे हैं।
मैं इसीलिए
लोकसभा के क्षेत्र के लिए ये ठीक बात है क्या?
नहीं, इसीलिए, इसीलिए मैं इसीलिए खुश हो रहा हूँ कि hema malini ने जितनी बार इतना सेलिब्रिटी होने के बावजूद भी इस जिले के लिए वो कर दिया, आज तक बावन साल में किसी ने करके नहीं दिया। उन्होंने, उन्होंने, उन्होंने जो रेट बनाई, सबसे पहले कोसी से शेरगढ़, छाता से गोमत और माट से माट की सड़क और साहब सादाबाद वाली सड़क, बड़ी बड़ी जो प्रोग्राम थे वो केवल hema malini की देन थी जी।
ठीक है, वो कितना विकास हुआ है वो जनता तय कर लेगी, मगर हमारे साथ congress के भी प्रतिनिधि हैं, उनसे भी सवाल करते हैं। आप बताइए सर, ज्योतिरादित्य सिंधिया को पश्चिमी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाया गया, वो तो देखिए नहीं, गायब हैं, एक मीटिंग तक मथुरा में नहीं हुई, आप जनता के साथ मजाक कर रहे हैं।
देखिए, वो बाकी जगह जा रहे हैं, अभी उन्होंने सहारनपुर में प्रियंका जी के साथ रहे थे।
सिर्फ एक, सिर्फ एक रैली, सिर्फ एक रैली सर, सिर्फ बता दीजिए आप कौन से जिले में।
नहीं नहीं, और भी कई रैलियों में। नहीं नहीं, पूर्वा आपके देखिए, सहारनपुर के बाद मुरादाबाद में भी वो गए थे। मुरादाबाद के बाद उन्होंने अभी दो तीन जिलों में वो दौरे किए हैं।
प्रियंका गांधी को पूर्वांचल का बनाया गया प्रभारी, वो लगातार वहां डेरा डाले हुए हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया क्या कर रहे हैं? आपको ठीक लगता है congress कार्यकर्ता होने की वजह से अगर आप चुनाव लड़ रहे हैं सीरियसली तो आना नहीं चाहिए उनको,
देखिए, एक केवल आप ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की बात क्यों करते हैं?
क्योंकि वो प्रभारी है इसलिए उनकी बात कर रहा हूं।
नहीं नहीं, देखिए, वो पश-, हमारे पूरे देश के जनरल सेक्रेटरी हैं और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रभारी हैं। बराबर कार्यकर्ताओं से फोन पर बराबर उनको जहां जाना आवश्यक है वहां पर वो जा रहे हैं। और मैंने आपको बताया कि बारह तारीख को अभी किसी भी दल का कोई नेता मथुरा जनपद में नहीं आया है। मेरे साथी यहाँ खड़े हैं भाजपा से गठबंधन से, नहीं, वो नामांकन के दिन आए थे, केवल पर्चा भरवाने के लिए।
योगी आदित्यनाथ आए थे, आपके प्रत्याशी में तो नामांकन में भी नहीं आए आपके नेता।
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल आप ये देखिए कि सबसे पहले जनसभा अगर हो रही है तो वो congress की सिंधिया जी कर रहे हैं।
ठीक है, बहुत शुक्रिया, क्योंकि मैं जनता की बात करने के लिए आया हूं यहाँ पर। बताइए, आप बताइए, पहला सा खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए और बत-, बताइए कि मथुरा में विकास हुआ है क्या,
यहाँ पर हम जो बात करना चाहते हैं स्थानीय मुद्दे को लेकर के करना चाहते हैं।
बताइए।
जैसे यमुना जी, यहाँ पर इतना जो है प्रदूषण हो चुकी है, जब यहाँ पर आए थे जो है मोदी जी, तो उन्होंने ये कहा था कि निश्चित रूप से मैं यमुना पुत्र हूँ, मैं यमुना शुद्ध कराऊंगा। पाँच साल हो गया, आज यमुना मैया अपने आंसुओं से गंदगी को अब बाहर रो रही है। मैं ये चाहता हूँ कि देश के लोग, बहुत विदेश के लोग यहाँ पर ब्रज में आते हैं, यहाँ पर आचमन करते हैं और यमुना मैया हमारी एक पूजनीय है।
भाई बताइए, सवाल उन्होंने उठाया है और सवाल मैं hema malini को लेकर नहीं करता हूं, सवाल मैं यमुना को लेकर के करता हूं।
जी
यमुना साफ हो गई क्या? लोग कह रहे थे आचमन के लिए तक पानी ठीक नहीं है।
देखिए, यमुना के लिए जितना भी भारतीय जनता पार्टी ने काम किया है, मैं आज एक बात कह सकता हूं, नितिन गडकरी जी ने जितना भी पैसा यमुना मैया के लिए दिया है, चारों ओर से नालियां जो बन रही है, बड़ा प्रोजेक्ट तैयार हो रहा है, टाइम तो लगता है जी उसमें, लेकिन उतना पैसा दिया गया है कि
भाई साहब एक बात बताइए, पांच साल में यमुना आचमन तक के लिए ठीक नहीं हो पाई, अब कितना टाइम चाहिए आपको?
नहीं, आचमन के लिए तो हो गया साहब।
लोग कह रहे थे आचमन के लिए ठीक नहीं है, आप कर लीजिए आचमन, जनता कह रही नहीं है।
ये गलत कह रहे हैं। हम ये कह रहे हैं आज भी आचमन हो रहा है, दुनिया आचमन कर रही है।
मथुरा में समस्याएं क्या हैं, आपको समस्या क्या नजर आती है मथुरा में? हाँ, और पहले तो इन कार्यकर्ताओं को समझाइए कि नारेबाजी कम करें क्योंकि कार्यक्रम हम लोग आए हैं।
देखिए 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 भैया, कोई भी नारेबाजी नहीं करेगा, स्वस्थ डिबेट होने दीजिए, क्योंकि ये, ये यही चाहते हैं भाजपा के लोग कि हल्ला होकर के इनकी नाकामियों को उजागर ना हो।
आप समस्याएं बताइए, समस्याएं।
देखिए, मथुरा जनपद में अभी यमुना की बात हो रही थी। यमुना यहाँ पर जो, जो देश विदेश से पूरे विश्व से तीर्थयात्री यहाँ आते हैं, लाखों और करोड़ों। ये धार्मिक, ये हमारा मथुरा जनपद है और यहाँ पे यमुना को बड़े माँ के साथ उनको जो है पूजा जाता है और तीर्थयात्री आचमन लेकर के वो अपने आप को धन्य समझते हैं। भारतीय जनता पार्टी के इनके प्रधानमंत्री जब यहाँ पर सन चौदह में वोट मांगने आए थे तो उन्होंने वायदा किया था कि हम हमारे प्रधानमंत्री काल में हम यमुना को शुद्धिकरण करा देंगे। लेकिन बड़े दुख की कहनी, कहना है मेरा कि मथुरा में नगर निगम इनका, सत्ता नगर निगम में इनकी, केंद्र में राज्य में सत्ता इनकी।
सबसे ज्यादा राज तो आपने किया।
नहीं, ये देखिए आप यमुना का इन्होंने जब निगम में, इनसे पहले आप इतिहास उठा के देखिए, भाजपा का चेयरमैन हमेशा यहाँ होता रहा है, लेकिन आज भी सैकड़ों नाले यमुना में प्रभावित किए जा रहे हैं। ये नगर निगम और भाजपा की नाकामी है।
बताइए भाई, यमुना में क्यों गंदा पानी जा रहा है?
कह रहे हैं गंदे पानी जाने की बात कर रहे हैं, मैं आप कह रहा हूं आपको, केवल अब तक 48 नाले ऐसे थे जो जमुना जी प्रभावित होते थे। 60 साल से congress के जमाने में भी वो प्रभावित होते रहे, लेकिन आज, आज मैं कह रहा हूं चार साल के अंदर, चार साल के अंदर केवल 4 या 5 नाले ऐसे रह गए हैं जो प्रभावित हो रहे हैं, बाकी 48 नाले सब बंद कर दिए गए।
जब मोदी जी और hema malini 2014 में आई जो उन्होंने वायदे किए क्या पूरा हुआ? क्या छाता की शुगर फैक्ट्री चालू हुई? क्या यमुना जी सफाई हुई? क्या बेरोजगारों को रोजगार मिला? क्या एनसीआर में मथुरा दाखिल हुआ? क्या यहाँ जितने शिक्षक हैं उनको कोई उन, उन, उनके विषय में कोई सोचा गया? क्या आंगनबाड़ियों को तनख्वाह बढ़ी? जितने भी काम भारतीय जनता पार्टी ने किए, क्या पंद्रह लाख आए? क्या जितने भी आज तक भारतीय जनता पार्टी ने जो वायदे किए इनमें से एक ये सम्मानित जनता बैठी है, ये सम्मानित जनता से समर्थन के रूप में पूछ लीजिए। भारतीय जनता पार्टी काम करती है अखबार में और टीवी में, इसके बाहर अगर काम किया हो तो मथुरा की जनता बता देगी। क्या क्राइम के मामले में, कानून व्यवस्था के मामले में योगी सरकार सफल रही? क्या योगी सरकार ने का-, कानून की व्यवस्था संभाली?
भाई साहब, कानून व्यवस्था के लिए तो आप कहते थे जिसके जिसके गाड़ी पर सपा का झंडा वो गुंडा, और उसी के साथ समर्थन कर लिया आपने। आपके नेता ये कहा करते थे।
ये बिल्कुल बेकार की बात है। भ्रमाकर
अजीत सिंह ने कहा नहीं था? अजीत सिंह ने कहा था जिसकी गाड़ी पर सपा का झंडा उसमें बैठा गुंडा, और उसी के साथ आपने गठबंधन कर लिया।
किसने गठबंधन हमने नहीं किया, गठबंधन इन जनता की वजह से हुआ, नेताओं का गठबंधन नहीं है।
उससे आगे का सवाल पूछ लेता हूं। पूरे देश में एकमात्र घोषित नेता चौधरी अजीत सिंह लड़ लेते ना चुनाव, बाग, बागपत क्यों चले गए जयंत चौधरी?
अरे ये उनका, ये गठबंधन का फैसला, ये गठबंधन का मामला है, ये गठबंधन एक परिवार का मामला है, दिल का गठबंधन है।
बैसाखी की जरूरत क्यों पड़ी?
जहां से, जहां से एक दूसरे को अच्छा लगा वहां से उन्होंने सीट दी। इनसे मैं पूछना चाहता हूं, जमुना जी की बात कर रहे हैं और यहाँ शिक्षक आपके सामने खड़े हैं, इनसे आप पूछ लिए दर्द मैं क्या बताऊंगा।
इस इस सवाल पर मैं आपके साथ हूं, इस सवाल पर मैं आपके साथ हूं। और ये बताइए क्या समस्या है यहाँ की?
सर ये हम उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड हैं जो कि छः जनवरी को जिसका एग्जाम हुआ था और दो महीने भर्ती जो है लंबित रही न्यायालय में। उसके बाद यानी गवर्नमेंट ने, सरकार ने नब्बे सतानवे कट ऑफ लगाई है और नब्बे सतानवे कट ऑफ लगाने के बाद सिंगल बेंच से जो ऑर्डर हुआ है फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट का हुआ है, जिससे कि बी एड बी टी सी के जितने भी योग्य यानी कि अभ्यर्थी हैं जो कि चौबीस चौबीस घंटे पढ़ के 150 में से 120 नंबर लाए हैं, वो ला रहे हैं, वो इस यानी कि अब यानी कि भर्ती से बाहर हो रहे हैं। और यानी कि 60 नंबर पाले, पाने वाला जो शिक्षा मित्र है तिरसठ नंबर के भारांक के कारण वो जो है यानी कि इस भर्ती को ले जाएगा, यानी कि उस, उसके, उस, वो जो है योग्यता का हनन हो रहा है और अन्यायपूर्ण निर्णय हुआ है।
ठीक है, बताइए आगे, थोड़ा सा आगे आइए, बताइए।
योगी जी का था कि वो साठ पैंसठ पे भर्ती करेगी, फिर अब योगी जी हमारी बात को रख क्यों नहीं रहे डबल बेंच पे?
अब एक महीना गुजरने वाला है।
सरकार डबल बेंच में जाने वाली थी, अभी तक सरकार डबल बेंच, हम लोग नहीं गए, शिक्षा मित्र गए और सरकार गई थी हमारी तरफ से, शिक्षा मित्र मतलब हमारी तरफ से सरकार गई थी।
आप कोर्ट तो गए थे ना? कोर्ट
सरकार अब डबल बेंच में क्यों नहीं जा रही है? सिंगल बेंच में सरकार हार चुकी है।
ठीक है, लगातार शिक्षकों की दिक्कत है और क्या सरकार हाई कोर्ट के डबल बेंच में जाएगी फैसले लेकर के? बताइए, आप ही पहले बता दीजिए।
मेरा मेरा इसलिए प्रश्न है, मेरा सुन लीजिए सर, कि आदरणीय ये शिक्षकों के लिए मैं साधुवाद नमन इनके लिए, इनके प्रयासों के लिए मैं साधुवाद देना चाहता हूं कि सही समय पर ये अपनी आवाज़ उठा रहे हैं आपके सामने। जो इंटर पास बच्चे लगा दिए गए थे, सुप्रीम कोर्ट तक मना कर दिया गया था, अब वही कोर्ट, मैं ये नहीं कहना चाहता कोर्ट के बारे में कोई अपमान नहीं देना चाहता, वही कोर्ट दूसरा जजमेंट लेकर आती है, उस जजमेंट के खिलाफ अब योगी जी स्वयं गए हैं।
तो उसमें डबल बेंच में डाला गया है और इनका साथ न्याय होगा। सतानवे परसेंट वाले इनको न्याय मिलेगा और इनको नियुक्ति दी जाएगी।
सर आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब सिंगल बेंच में मामला खारिज हो गया ना, तो सरकार गई कहीं डबल बेंच में, कहीं इसकी जांच कराने की जरूरत नहीं है। कहा इसकी जांच कराने, सरकार ने कहा इसकी जांच कराने की जरूरत ही नहीं है। इसको आप अपडेट कर लीजिएगा। बताइए सर।
देखिए देखिए अभी हमारे भैया एक मिनट, हमारे भाजपा के साथी प्रवक्ता अभी कह रहे थे कि मैं इन नौजवान बीटीसी और बीएड के शिक्षक, शिक्षकों को धन साधुवाद देना चाहता हूं। एक तरफ योगी सरकार अपना हक मांगने पर लाठियां चल, चलवाई गई इन बच्चों पर, दूसरी तरफ दूसरी तरफ योगी सरकार भ्रमित है। एक तरफ योगी सरकार पिछली बार जब कट ऑफ लिस्ट जारी की गई थी तब 40 से लेके 45 परसेंट पर कट ऑफ लिस्ट जारी की, अब दोबारा इन्होंने 60 परसेंट पर कट, कट ऑफ लिस्ट जारी की। कहीं ना कहीं जो अगर 45 परसेंट पे करते हैं तो जो 60 परसेंट वालों के साथ अन्याय होता है, और 60 परसेंट पे करते हैं तो वो 45 वाले परसेंट पर अन्याय होता है।
तो आप ये कह रहे हैं सरकार कहीं ना कहीं से अन्याय ही कर रही है। ठीक है सर, मैं आता हूं आपके पास। मेरे साथ पीछे बहुत सारे लोग खड़े हैं, उनका सवाल आना बहुत जरूरी है। आप बताइए, कुछ कहना चाह रहे थे बहुत देर से।
चाह रहा हूँ जो BJP वाले ये जो कह रहे हैं कि क्या बोले हमने ये काम किया है, मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ कि जहाँ की जनता, जहाँ की जो BJP वाले हैं, सांसद हैं, जो मंत्री हैं, यहाँ का पानी पी के देखें जब मालूम पड़ जाती है पानी कैसे होता है। और, और, और मैं परसों गया था, एक सेकंड सर, मैं परसों गया था, परसों मेरा ये गोवर्धन में ये हाल हुआ है, मेरे, मेरे गाड़ी से ऐसे इतने इतने गड्ढे पड़े हुए हैं, मालूम पड़ जाएगी, आप जाकर देख के आए तो कैसे होता है।
मथुरा गड्ढा मुक्त नहीं हो पाया, आप बताइए।
भाई जी मेरे, मैं इन मुद्दों से अलग हूँ। मैं एक किसान हूँ, मैं मंडी में जाता हूँ अपना गल्ला लेकर के, अनाज लेकर के। यदि मैं उसे बता अठारह सौ चालीस का रेट है, वो सत्रह सौ रुपये में खरीद रहे हैं। यदि मैं उससे तर्क करने में भी मैं शर्म महसूस करता हूँ, कोई पड़ोसी न सुन ले, मुझे कहीं परिभाषा ये न देते कि ये भी कांग्रेसी है या ये देशद्रोही है, ये पाकिस्तानी है। आज गल्ले पर दो सौ रुपये कम से कम कुंटल पे ये कमाई करवा रहे हैं, एक भी मतलब कांटा नहीं लगाया अभी गांवों में। आज मैं मैं बीएड
आपने सा, आपने सांसद से शिकायत की, विधायक से शिकायत की, मंत्री से शिकायत की?
अभी अभी सुनो सर, मैं शिकायत की कहता हूँ, पिछली वर्ष में हम कांटा लेकर के गए थे, अब की वर्ष में कांटा नहीं पहुंचा है। मैं खेती छोड़ने पर मजबूर हो गया हूँ। पहले मैं जो सोचा था कि शायद खेती में कुछ कर लूंगा, लेकिन आज खेती छोड़ने पर मजबूर है।
ठीक है, सवाल मैं पूछूंगा अभी, बैठिए बैठिए, बताइए।
मेरा गठबंधन से एक सवाल है सीधा सीधा। जब दस परसेंट आरक्षण स्वर्ण आरक्षण का वो हो रहा था तो Samajwadi party, Bahujan Samaj party, RLD सब लोगों ने मिलकर के, चाहे ममता बनर्जी हो, सब लोगों ने मिलकर के दस स्वर्ण आरक्षण का विरोध किया था। ऐसी इन लोगों की क्या मजबूरी थी, क्या स्वर्ण के वोट की इनको जरूरत है या नहीं, ये मैं स्पष्ट चाहता हूँ।
ठीक है, पूछूंगा। ये उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती डबल बेंच में जाना है, योग्यता को बचाना है, और ये ये क्या है, ये क्या है?
ये शिक्षक भर्ती हुई थी उनहत्तर हज़ार, जिसमें शिक्षा मित्रों को तिरसठ नंबर का भारांक दिया जा रहा है। तो जो सौ नंबर लेके आ रहा है वो तो घर पर बैठ के चौकीदारी करेगा, और जो साठ नंबर लेके आ रहा है वो जाके शिक्षक बनेगा। तो ये किस बात की योग्यता है? तो योगी जी से ये अपील है कि वो डबल बेंच में जाए और जो योग्यता है उसका ध्यान रखे और जो कट ऑफ रखी गई थी नब्बे सत्तानवे उसका बहाल करे। नहीं तो हमारे पास एक ऑप्शन है जो सबसे नीचे होता है वोट वोटिंग मशीन में, जिसको बोलते हैं नोटा, वो दबा के हम भी कह देंगे आप भी घर बैठिए और आप भी अपने घर की चौकीदारी करिए।
कुछ महिलाएं भी यहाँ पर बैठी हैं, आप बताइए मथुरा में क्राइम राइम ठीक है, कैसा चल रहा है?
पहले से तो इम्प्रूव्ड है, <clears throat> चीज़ें इम्प्रूव हो रही हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जो लोग कहते हैं कि पाँच साल में भ्रष्ट हो गए, ऐसा नहीं था। पाँच साल पहले सब काजू बादाम खा रहे थे, प्रॉब्लम्स तो तब भी थी, बस सोल्यूशंस अब कहीं कहीं कुछ चीज़ें आम जनता से जुड़ी जो है उनमें सोल्यूशंस आए हैं। अब गैस की लाइंस में नहीं लगना पड़ा, वो ब्लैक नहीं हो रही हैं, बिजली के बिल ऑनलाइन जमा हो रहे हैं, चीज़ें इम्प्रूव्ड हैं। मुझे लगता है कि हो सकता है इन फ्यूचर ऑन इम्प्रूव हो, बट आज के टाइम में कंडीशंस इम्प्रूव्ड है कंपेरेटिवली। और यमुना भी पाँच साल में मैंने तो बदलते देखी पहले तो
ये बताइए कि जो वोट पड़ेगा वो स्थानीय प्रत्याशी के चेहरे पर पड़ेगा या जो सेंट्रल में बनेगा उसके चेहरे पर पड़ेगा?
मेरे ख्याल से वोटिंग जो होगी वो सेंट्रल फेसेस पे ही होगी, क्योंकि यहाँ पे लोकल में बहुत ज़्यादा होल्ड किसी भी लीडर का नहीं है।
ठीक है, बताइए, खड़े हो जाइए।
मेरा सवाल आ, हमारे दोनों अपोजिशन से है। सबसे पहली बात जी जी अच्छा, गठबंधन की सरकार से मैं, गठबंधन के कैंडिडेट से मैं इसलिए नहीं पूछूंगा क्योंकि क्या गठबंधन, क्या कैंडिडेट और क्या इनका मैनिफेस्टो।
जाहिर बात, आप congress का फट्टा डालें तो अपोजिशन से पूछेंगे।
जरा मैं भाजपा से पूछना चाहूंगा कि ये अपना 2014 का मैनिफेस्टो दोबारा पढ़ के सुना सकते हैं और उसके ऊपर इनको शर्म नहीं आती है दोबारा 2019 में नया नया मैनिफेस्टो लेकर आए। पहले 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 ये 2014 का मैनिफेस्टो का जवाब दे, उसमें से क्या क्या पूरा किया, और हर सवाल का जवाब मोदी मोदी नहीं होता है।
बताइए, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, बताओ।
अभी यहाँ रोजगार की बात हो रही है, मैं होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ, होम्योपैथी की बात कर रहा हूँ। दो हज़ार ग्यारह में ग्यारह में अखिलेश यादव ने एक सौ सतहत्तर वैकेंसी निकाली थी जो आज भी कोर्ट में पड़ी है, जबकि योगी जी ने पिछले साल 800 वैकेंसी होम्योपैथिक मेडिकल ऑफिसर की निकाली अस्पतालों में भरने के लिए। उसका रिटर्न एग्जाम भी हो गया, रिजल्ट भी आ गया है, अब इंटरव्यू की तैयारी है। तो ये अंतर है, छह महीने में रिजल्ट इंटरव्यू सब पारदर्शिता के साथ हो गया और वहाँ कोर्ट में केस अभी भी पड़ा हुआ है।
मैं मोदी योगी सरकार से यही पूछना चाहूंगी कि आज हम अपने बच्चों को जो शिक्षा दे रहे हैं उसके बाद में भी अगर उन्हें मगौड़े पकौड़े की ढकेल लगानी पड़ेगी तो हम अपने बच्चों को शिक्षा क्यों दें?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं आ रहा हूँ दोबारा, दोबारा आप आप बोलिए, बोलिए।
मेरा सवाल congress से है। अपने घोषणा पत्र में उन्होंने वो देशद्रोही कानून हटाने की बात कही है और मुस्लिम लीग का साथ लेकर के चुनाव जीतना चाहते हैं। क्या ये देश का भला कर सकते हैं? आप बताइए, क्या ये देश का भला कर सकते हैं? ये मुस्लिम लीग को साथ में लेकर चल रहे हैं और देशद्रोही कानून को हटाना चाहते हैं। यानी कि एक बार तो सेना की तारीफ करते हैं ये कि सेना भारतीय सेना है और उस पर पत्थरबाजी होती है और उनको बचाने की कोशिश।
सारे सवाल लगभग आप ही से, मैं आऊंगा आपके पास दोबारा, सारे सवाल आप ही से हैं, लेकिन उससे आगे आगे बढ़ता हूं मैं। लोग कह रहे थे बंदरों ने इतनी जानें ले ली, कोई उपाय नहीं है आपके पास, कोई सोल्यूशन नहीं है उसका आपके पास।
बंदर इतने हो गए हैं, गांव-गांव इतने हो गए हैं, इनका बहुत बड़ा विराट स्वरूप हो गया है। इनके खिलाफ अभी नगर पालिका में, निगम में इनके मीटिंग हुई है और उसमें प्रस्ताव लाया गया है कि इनकी कोई ऐसी व्यवस्था की जाए, यहाँ नहीं, पूरे शहर में नहीं, पूरे जिले भर में ये त्रासदी है कि हर गांव में बंदर हो गया है। अब इन बंदरों की व्यवस्था और, और उसकी व्यवस्था के लिए उनको बुलाया जा रहा है, इसको इकट्ठी किए जाएंगे, बाहर भेजे जाएंगे।
ठीक है, बताइए क्या कह रहे हैं भाई साहब?
देखिए, मेरे बड़े भाई से का जवाब मैं देना चाहता हूँ। बंदर और पशु, ना तो किसान रात में सोता है, पशु उनके खेतीबाड़ी को नष्ट कर रहा है, ऐसा ही बंदर, बंदर क्या कहें रोज घायल कर रहे हैं। मगर जिन्होंने जितने भी वादे किए, मैं, मैं अपनी सम्मानित जनता का एक ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। मीडिया भी उन मुद्दों से भटकाता है। हम ये चाहते हैं कि हमारा सांसद कैसा हो। हम ये चाहते हैं कि मेरे भाई ने कहा, बड़े भाई ने कहा था कि 223 दिन आए, क्या एक सांसद को 850 दिन में से 223 दिन आना है? सांसद hema malini से आप ये पूछिए, क्या, क्या उनको 5 गांवों के नाम पता है, 5 पंचायतों के नाम पता है?
वो जवाब दे रहे हैं, जवाब दे लीजिए जल्दी से।
मैं साहब इनकी बातों से बहुत अच्छी सहमत हूँ। ये कह रहे हैं कि यहीं होने वाला व्यक्ति होना चाहिए। केवल तीन सीट पर लड़ने वाले व्यक्ति से आप क्या देश चलाने की व्यवस्था सोच सकते हैं? आप केवल एक बात सोच लीजिए कि इनका थैला, थैला, इनका थैला जहां भी सरकार बनेगी वहां थैला जाएगा ही। पहले जयंत जी लड़े थे, पहले जयंत जी लड़े थे यहाँ से, जब तक पूरी काउंटिंग पूरी नहीं हुई थी और, और BJP के माध्यम से लड़े थे, और वो थैला लेके इनके पिताजी पहले ही congress में भग गए थे। और अब न जाने काउंटिंग से पहले इनका थैला कहाँ जाएगा, ये गिरधारी जाने।
नहीं, वो, वो तो, वो तो जवाब जनता दे देगी, आप बताइए।
देखिए, इन्होंने वायदा किया था सांसद hema malini जी ने कि यमुना पर कृष्ण झूला बनेगा, कृष्णा और वृंदावन में कृष्णा थीम पार्क बनेगा और बड़ा स्वच्छ ये हमारा ब्रज, क्योंकि यहाँ मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि लाखों, ये विश्व से न्यारी नगरी है, यहाँ पर तीर्थयात्रियों का है। आप देखिए, चा-, इनकी नगर निगम है, नगर पालिका में ये हमेशा सत्ता में रहे। सांसद जी और इनके प्रधानमंत्री स्वच्छ भारत की बात करते हैं। आप देखिए मथुरा जनपद में जाके किस तरह नालों की भरे हुए पड़े हैं, अटे पड़े हैं, गंदगी चारों ओर है और इनका कोई भी वायदा hema malini का।
एक दिक्कत है ना भाई साहब, मैं आपको बता रहा हूँ, ये दिक्कत सिर्फ टीवी पर आपको नजर आती है, ये दिक्कत सिर्फ ट्विटर पे नजर आती है, जमीन पे आप लोग निकल, निकलते ही नहीं, इसलिए दिक्कतें हैं। आप जमीन पे तो निकलिए।
अरे सर, जमीनों पर हमने धरने दिए हैं, प्रदर्शन किए हैं, इनकी नगर निगमों के घेराव किए हैं, अधिकारियों के घेराव किए हैं। इन पर ये इतने गूंगे बहरे हो गए हैं सत्ता के जोश में, नशे में, कि ये सिर्फ एयर कंडीशनों में पड़े हुए हैं। ना इनकी सांसद काम करती है, ना विधायक काम करता है, ना मंत्री काम करता है।
अ, मेरा सवाल BJP और लोकदल दोनों से है कि ये ए और बी टीम के तौर पे यहाँ काम कर रहे हैं। जिला पंचायत में इनके समर्थन से जिला पंचायत अध्यक्ष लोकदल के समर्थन से BJP का है और यहाँ एक दूसरे के खिलाफ ये चुनाव लड़ रहे हैं। पहले ये समर्थन वापस क्यों नहीं ले लेते अगर इनके खिलाफ ही लड़ना है तो?
ठीक है, ये सवाल आपने किया है, इस सवाल का जवाब हम आपसे लेंगे, लेकिन बहुत सारे और भी लोग हैं, बताइए।
सर मेरा प्रश्न है congress से कि इन्होंने अपना एक मैनिफेस्टो बनाया जिसमें इन्होंने 124 ए हटाने का, अफस्पा पे समीकरण करने का, वहाँ कश्मीर से मैं सेना कम कर दूंगा और डेवलपमेंट के नाम पे तो योगी जी के इतनी बोलूंगा, दो साल में पहले का क्राइम रेट चेक कर लीजिए और हिंदुस्तान में आप भी जानते हैं, हम भी रहते हैं, सब रहते हैं, क्राइम रेट इस समय यूपी के अंदर का आप चेक कर लीजिए। और आतंकवाद में आज तक आतंकवादियों पे पहले कितने अटैक होते थे, अब की बार उरी अटैक हुआ।
सर एक भाजपा वालों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, अमर कॉलोनी में दो दो मर्डर हुए, आज तक खुलासा नहीं हुआ और उसकी लड़की ने कहा था अगर खुलासा नहीं हुआ मेरे माता पिता का तो मैं आत्महत्या कर लूंगी, वो भी आत्महत्या कर लेती है। आज तक मंत्री से लेके पार्षद से लेके सारे खुलासा नहीं हुआ, क्यों नहीं हो पा रहा है वो? आज दो साल हो गए इस केस को, बताओ।
ठीक है, मैं सवाल करता हूं कानून व्यवस्था को लेकर। कानून व्यवस्था को लेकर सवाल है, अभी वो कह रहे थे अमर कॉलोनी में दो मर्डर हुआ, पुलिस आज तक खुलासा नहीं कर पाई। सुनिए सुनिए, दूसरा सवाल जोड़ देता हूं, एक महिला पुलिसकर्मी के ऊपर तेजाब फेंक दिया गया मथुरा में, ये क्या चल रहा है उत्तर प्रदेश में?
मैं आज कह सकता हूं कि गुंडा कह तो ऊपर है कि जेल में, कह तो गुंडाओं का ऊपर चले गए या फिर जेल में चले गए, दूसरी जगह नहीं है। और रही बात वो बेटी की जिसमें तेजाब फेंका गया है, तेजाब के फेंकने वाले व्यक्ति बुलंदशहर का था लड़का बदमाश, उसको गोली मार के यहाँ पर लाया गया है और सबको अरेस्ट कर लिया गया है और बेटी को न्याय मिलेगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कितना क्राइम हुआ, एक निर्दोष को पैर में गोली मारकर अंदर कर दिया जाता है और ये कहते कह, और उस आदेश का पालन करते हैं। योगी जी ने कहा, योगी जी
आप ये कह रहे हैं अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई ना हो।
कहाँ हुए, पैसे लेकर छोड़ दिया जाता है उनको, इसलिए एफआईआर नहीं होनी। क्राइम अगर देखना था तो कुमारी बहन मायावती जी के शासन में आप देखते, कानून कानून के बारे में देखते, सारे अपराधी या तो जेल छोड़ गए थे या प्रदेश से छोड़कर चले गए थे। भारतीय जनता पार्टी में तो अपराधी साथ हैं, भारतीय जनता पार्टी को तो अपराधी ही चला रहे हैं रोज।
ठीक है, आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूं। प्रियंका गांधी अयोध्या गई थी, भगवान राम से दूरी बना ली, कहीं ऐसा तो नहीं राहुल गांधी मथुरा आएंगे और कृष्ण के दर्शन के लिए नहीं जाएंगे?
देखिए, मैं आपको बता दूं, प्रियंका गांधी जी हनुमानगढ़ी गई थी और हनुमान जी की आरती उन्होंने उतारी थी। हमारे यहाँ धार्मिक उस पर वो है कि अगर जिसको जिसने हनुमान जी का आशीर्वाद ले लिया उनको स्वतः ही भगवान राम का आशीर्वाद मिल जाता है।
अरे भगवान राम से दूरी क्यों साहब, भगवान राम से दूरी क्यों?
और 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 आप और आपको बता दें, राम से दूरी नहीं, आज ये ये BJP के लोग, ये पिछला पिछला चुनाव इन्होंने राम के नाम पर लड़ा और कहा कसम राम की खाते हैं, मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। और आपको एक बार और बता दूं, राम मंदिर आज जो भगवान राम की पूजा हो रही है उसका ताला खुलवाने का काम हमारे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने किया।
चलिए ठीक है सर, हमारा विषय सिर्फ मथुरा का था। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। वोट की चोट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। किसी और जिले में मुलाकात होगी वोट की चोट लेकर के लिए, तब तक के लिए नमस्कार।